लग गया इमरजेंसी, आरंभ हुआ एक और महायुद्ध और विनाश ऐसा जिसे देख आत्मा कांप उठेगा। तीन दिन पहले मैंने आप सबसे कहा था कि इस्लाम बड़े संकट में फंसने वाला है। आज ये भविष्यवाणी सच हो चुका है। bangladesh में ऐसा हिंसा भड़का कि अब पूरे देश में आपातकाल लग चुका है। वहीं israel एवं यमन के बीच भीषण युद्ध आरंभ हो चुका है। तेरह दिनों का पक्ष, इंदु के बाद बिंदु और bhavishya malika में लिखा प्रमाण। ये कलयुग का अंतिम चरण है मेरे मित्र, जिसमें महाविनाश का आरंभ हो चुका है, परंतु आगे जो होने वाला है उसका कल्पना किसी ने नहीं किया होगा।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
इस परिवार के जितने भी पुराने सदस्य हैं उनको आज ऐसा अवश्य अनुभव हो रहा होगा कि वो टाइम ट्रैवल कर रहे हैं, क्योंकि आज दुनिया में घट रहे प्रत्येक महत्वपूर्ण घटना के विषय में मैंने उन्हें पहले से ही बता दिया था। चाहे वो कोविड हो या रशिया यूक्रेन का युद्ध, चाहे वो नरेंद्र मोदी हो या israel अरब का युद्ध, चाहे वो सीडीएस बिपिन रावत जी का देहांत हो या इब्राहिम रईसी का चॉपर क्रैश, चाहे वो Odisha का ट्रेन हादसा हो या रथ यात्रा में हुआ विवाद, चाहे वो टर्की का भूकंप हो या सिक्किम का डैम कोलैप्स, ऐसा कोई बड़ा घटना नहीं है जिसके विषय में मैंने आप सबको समय से पूर्व सूचित ना किया हो। परंतु आज अनेकों लोग मेरे ही वीडियोस को कॉपी करके, मेरे थंबनेल, मेरे टाइटल को चोरी करके, मेरे विरुद्ध झूठी बातें फैला के इस चैनल को शैडो बैन करना चाहते हैं, ताकि लोगों को ऐसा लगे कि Viral Odisha फेक है और वो असली है, जबकि ना उन्हें ओडिया भाषा आता है, ना ही वो Odisha से है, ना ही उन्होंने अपने जीवन काल में bhavishya malika का एक भी ग्रंथ पढ़ा है। मुझे इस बात का कोई दुख नहीं, ना ही मैं उन्हें कोई गाली देने वाला हूँ, क्योंकि तुम चाहे जितना भी प्रयास कर लो, अंत में जीत तो सत्य का ही होगा। अठारह जुलाई के दिन YouTube वीडियो अध्याय 1173 में मैंने आपको इंदु के बाद बिंदु यानी चंद्र के निकट एक तारे के विषय में कहा था, जो कि भारतीय उपमहाद्वीप के आकाश में दिखा था। उस वीडियो में मैंने साफ-साफ शब्दों में कहा था कि अब इस्लाम बड़े संकट में फंसने वाला है, और आप संयोग तो देखिए, मात्र तीन दिनों के अंदर ये भविष्यवाणी सच हो गया। एक समय पर अखंड भारतवर्ष का हिस्सा रह चुका bangladesh आज बर्बादी के कगार पर खड़ा है। परिस्थिति ऐसा कि भारत समेत विश्व के अनेकों देशों ने अपने अपने लोगों को bangladesh से दूर रहने का चेतावनी जारी कर दिया है। आज bangladesh में आरक्षण को लेकर भयंकर स्टूडेंट प्रोटेस्ट चल रहा है। लाखों की संख्या में स्टूडेंट्स सड़कों पर उतरकर उग्र प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसके कारण सभी शिक्षा के अनुष्ठानों को बंद कर दिया गया है। मीडिया के ऑफिसेस को जला दिया गया है, चाहे बस हो या ट्रेन, सबको तोड़ा जा रहा है। इंटरनेट बंद हो चुका है। पुलिस को छोड़िए, आर्मी वालों को भगा भगा कर मारा जा रहा है। साधारण लोग काम पर नहीं जा पा रहे, दुकानदार अपना दुकान तक नहीं खोल पा रहे। इसी कारण सरकार ने पूरे देश को शट डाउन कर दिया है।
ऐसा अघोषित आपातकाल, ऐसा उग्र प्रदर्शन bangladesh के इतिहास में 1971 के बाद कभी नहीं हुआ था और अभी तक इसके कारण 100 से अधिक बच्चों का मृत्यु भी हो चुका है। प्रश्न है कि ऐसा क्यों हो रहा है? दरअसल शेख हसीना जी ने bangladesh के स्वतंत्र सेनानियों के बच्चों के लिए 30% रिजर्वेशन का घोषणा किया था, जिससे बाकी के बच्चे नाखुश हैं और उन नाखुश बच्चों को उकसाने का काम यानी आग में घी डालने का काम शेख हसीना के विरोधियों ने किया है, जिनको डायरेक्टली चाइना सपोर्ट करता है। इन सब में सबसे रोचक बात यह है कि bangladesh में भारत के 300 बच्चे पढ़ाई करने के लिए गए थे, जिनको अब अपना बोरिया बिस्तर समेत वापस आना पड़ा है। bangladesh के बाद जिस खबर पर आज सबसे अधिक चर्चा हो रहा है वो है israel एवं यमन के बीच युद्ध। कुछ ही दिनों पहले यमन के हाउती आतंकियों ने पहली बार israel पर सुसाइड ड्रोन्स के माध्यम से ताबड़तोड़ हमला किया था, जिसके प्रति उत्तर में israel ने 20 जुलाई की रात को 2300 किलोमीटर पार करके यमन की धरती पर भयंकर एयर स्ट्राइक्स आरंभ कर दिया, जो कि अभी भी जारी है। israel ने यमन के airport, port, oil depot, power stations, arms and ammunition depot सभी को मात्र एक ही रात में तबाह कर दिया। हमला इतना भयंकर था कि उसे देखकर अनेकों इस्लामिक देश भय से थर-थर कांप उठे। एक अकेला israel जिसका साथ लगभग हर किसी ने छोड़ दिया है, उसने अपने ही दम पर पैलेस्टीन को तबाह कर दिया, लेबनान को तबाह कर दिया, सीरिया को तबाह कर दिया और अब यमन को भी तबाह कर रहा है। इस तबाही, इस विनाश, इस हिंसा को सामान्य समझने की गलती ना कीजिएगा, क्योंकि ये इस युग का अंतिम विनाश है। और मेरे बात को याद रखिएगा, जैसे ही ट्रंप इलेक्शन जीतेंगे ये विनाश और अधिक भयानक हो जाएगा, क्योंकि ट्रंप ने पहले ही स्पष्ट कर दिया है कि मुझे रशिया यूक्रेन युद्ध से, israel अरब युद्ध से, चाइना ताइवान के तनाव से कोई लेना देना नहीं है। मुझे लेना देना है तो केवल इस्लाम के अंत से, जिसके कारण आज पूरा दुनिया अशांत हो चुका है। इसी साल जून के महीने में ही मैंने कहा था कि जल्द ही दुनिया में दो और नए वॉर फ्रंट्स खुलने वाले हैं और आज जुलाई के महीने में उनमें से एक का आरंभ हो चुका है। जो लोग प्रश्न उठा रहे थे कि 13 दिनों के पक्ष के कारण दुनिया में कुछ हुआ ही नहीं, आज उसका सच आपके सामने है। जो लोग प्रश्न उठा रहे थे कि भला चंद्र के निकट एक तारा दिख जाने से इस्लाम पर संकट कैसे आ सकता है, आज उसका सच आपके सामने है। मुसलमान लोग ऐसे ही अर्ध चंद्र के निकट एक तारे को नहीं पूजते, बल्कि उसके पीछे उनका सदियों पुराना डर है, क्योंकि जब जब ऐसा दृश्य दिखाई देता है तब तब उनका मजहब संकट में फंसता है। पंचसखाओं में से एक संत गुरु जगन्नाथ दास जी ने कहा था कि अर्ध बिंदु परे बिंदु रहिब, दक्षिण वर्णर सहिकी हेब, ଧବଳ ମୂରତି ସେ ଭଗବାନ କଳ୍କି ରୂପେ ପୁଣି ହୋଇବେ ଜନ୍ମ, ସମ୍ଭଳ ନଗ୍ରରେ ଉତ୍କଳ ଭୂମି ସେ ସ୍ଥାନେ ଚହଳ ପଡ଼ିବ ଜାଣି, ପ୍ରଳୟ ସୂଚକ ଜାଣିବୁ ତେବେ ଅର୍ଦ୍ଧବିନ୍ଦୁ ମଧ୍ୟେ ଆକଟ ଭାବେ।
अर्थ जब अर्ध चंद्र के निकट एक तारा दृश्यमान होगा और वो तारा चंद्र के दाहिने ओर पर होगा, तब भगवान अपने अंतिम अवतार में प्रकट होंगे। संभल नग्र नामक स्थान में अवश्य उदय होंगे और ये प्रलय का सूचक है, तू याद रखना। अर्ध चंद्र के निकट तारे को तू कभी मत भूलना। 2022 से लेकर अभी तक अनेकों बार अर्ध चंद्र यानी आधे चांद के दाहिने ओर एक तारा दिख चुका है। यानी आज विश्व में जो उथल पुथल मचा हुआ है वो किसी और के कारण नहीं, बल्कि स्वयं अंतिम अवतार कल्कि के कारण हो रहा है, जो भले ही गुप्त अवस्था में है परंतु माया के बल पर अपना लीला आरंभ कर चुके हैं। क्या आप बता सकते हैं कि आज यमन ने दुनिया के कौन से महत्वपूर्ण समुद्री ट्रेड रूट को ब्लॉक करके रखा है? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि माइक्रोसॉफ्ट ग्लोबल आउटेज के पीछे जो एंटीवायरस अपडेट जिम्मेदार है उसको कौन से कंपनी ने बनाया है? सही उत्तर है क्राउड स्ट्राइक। विजेता है लिरिक्स निंजा 7734। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं फॉलो करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।